राम मंदिर अयोध्या में राम जन्मभूमि एक हिंदू मंदिर है, जहाँ रामायण के अनुसार हिंदू धर्म के प्रमुख देवता भगवान श्री राम का जन्म स्थान है। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ विमल आनंद। मंदिर निर्माण की पर्यवेक्षण श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र कर रहा है। वहीं 5 अगस्त 2020 को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा भूमि पूजन अनुष्ठान किया गया था और मंदिर का निर्माण आरंभ हुआ था। श्री हरि विष्णु के एक अवतार माने जाने वाले श्री राम एक व्यापक रूप से पूजे जाने वाले हिंदू राजा हैं। प्राचीन भारतीय महाकाव्य रामायण के अनुसार राम का जन्म अयोध्या में हुआ था। पंद्रहवीं शताब्दी में मुगलों ने राम जन्मभूमि पर एक मस्जिद, बाबरी मस्जिद का निर्माण किया। हिंदुओं का मानना है कि मस्जिद का निर्माण एक हिंदू मंदिर को खंडित करने के बाद किया गया था। यह 1850 के दशक में ही था जब विवाद हिंसक रूप में सामने आया। विश्व हिंदू परिषद ने घोषणा की थी कि वह इलाहाबाद उच्च न्यायालय की लखनऊ पीठ द्वारा रोकने के आदेश दिए जाने से पहले विवादित क्षेत्र पर मंदिर की आधारशिला रखेगी। विहिप ने तब उन पर श्री राम लिखी धनराशि और ईंटें एकत्रित की। बाद में वहीं राजीव गांधी मंत्रालय ने बीएचपी को शिलान्यास की अनुमति दे दी। तत्कालीन सात तत्कालीन गृह मंत्री बूटा सिंह ने तत्कालीन वीएचपी नेता अशोक सिंघल को अनुमति दी। प्रारंभ में केंद्र और राज्य सरकार विवादित स्थल के बाहर शिलान्यास के आयोजन पर सहमत हुई थी। हालाँकि 9 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को विहिप नेताओं और साधुओं के एक समूह ने विवादित भूमि पर सात घन फुट गड्ढे खोदकर आधारशिला रखी और सिंह द्वार यहाँ स्थापित किया गया। पाँच कामेश्वर चौपाल बिहार के एक दलित नेता पत्थर बिछाने वाले पहले लोगों में से एक बने। विवाद का हिंसक रूप दिसंबर उन्नीस सौ बानबे में बढ़ गया, जबकि बाबरी मस्जिद का विध्वंस हुआ। विभिन्न शीर्षक और कानूनी विवाद भी हुए, जैसे कि अयोध्या अध्यादेश उन्नीस सौ तिरानवे में निश्चित क्षेत्र के अधिग्रहण का मार्ग 2019 अयोध्या विवाद पर उच्चतम न्यायालय का निर्णय लिया गया था कि विवादित भूमि को सरकार द्वारा गठित एक ट्रस्ट को सौंप दिया जाए। गठित ट्रस्ट भी राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र था। 5 फरवरी 2020 को संसद में घोषणा की गई थी कि द्वितीय मोदी मंत्रालय ने मंदिर निर्माण की एक योजना को स्वीकार कर लिया है।
रामलला मंदिर के देवता उन्नीस सौ नवासी के बाद से विवाद के अदालती मामले में मुकदमेबाज थे। उनका प्रतिनिधित्व विहिप के वरिष्ठ नेता त्रिलोकीनाथ पांडे ने किया, जिन्हें रामलला का अगला मानव मित्र माना जाता था। राम मंदिर के लिए मूल डिजाइन 1988 में अहमदाबाद के सोमपुरा परिवार द्वारा तैयार किया गया था। सोमपुर कम से कम 15 पीड़ितों से दुनिया भर के 100 से अधिक मंदिरों के मंदिर के डिजाइन का हिस्सा रहा है। राम मंदिर के लिए एक नया डिजाइन मूल डिजाइन से कुछ बदलाव के साथ 2020 में सोमपुरवसिया द्वारा तैयार किया गया था। मंदिर 235 फीट चौड़ा, 360 फीट लंबा और 161 फीट ऊंचा होगा। मंदिर के मुख्य वास्तुकार चंद्रकांत सोमपुर के साथ उनके दो बेटे निखिल सोमपुरा और आशीष सोमपुरा भी हैं, जो आर्किटेक्ट भी हैं। सोमपुरा परिवार ने राम मंदिर को नगरा शैली की वास्तुकला के बाद बनाया है, जो भारतीय मंदिर वास्तुकला के प्रकारों में से एक है। मंदिर परिसर में एक प्रार्थना कक्ष होगा, एक रामकथा कुंज, व्याख्यान कक्ष, एक वैदिक पाठशाला, शैक्षिक सुविधा, एक संत निवास और एक यति निवास, आगंतुकों के लिए छात्रावास और संग्रहालय और अन्य सुविधाएं जैसे एक फैक्टरिया। एक बार पूरा होने के बाद मंदिर परिसर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हिंदू मंदिर होगा। वहीं प्रस्तावित मंदिर का एक मॉडल 2019 में प्रयाग कुंभ मेले के दौरान प्रदर्शित किया गया था। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने मार्च 2020 में राम मंदिर के निर्माण का पहला चरण शुरू किया। हालांकि भारत में कोविड 19 महामारी लॉकडाउन के बाद 2020 चीन भारत झड़पों ने निर्माण को अस्थायी रूप से स्थगित कर दिया। साथ ही निर्माण स्थल के समतल और खुदाई के दौरान एक शिवलिंग, खंभे और टूटी हुई मूर्तियां भी मिली। 25 मार्च 2020 को भगवान राम की मूर्ति को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की उपस्थिति में एक अस्थायी स्थान पर ले जाया गया। इसके निर्माण की तैयारी में विश्व हिंदू परिषद ने एक विजय महामंत्र जाप अनुष्ठान किया, जिसमें 6 अप्रैल 2020 को विजय महामंत्र श्री राम जय राम जय राम जय राम जाप करने के लिए अलग-अलग स्थानों पर लोग एकत्रित हुए। यह मंदिर के निर्माण में बाधाओं पर विजय सुनिश्चित करने के लिए कहा गया था।
ओ देश मेरे।